शिवं शिवम्।
नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Shrimad Home Remedies पर स्वागत है।
और हम आपको बताएंगे, ये तीन मुखी रुद्राक्ष का माला है। हमारे साइट पे आपको चार मुखी, पांच मुखी, छह मुखी तो मिलता ही है, सात मुखी। ये तीन मुखी रुद्राक्ष की माला है जो सर्टिफाइड है, लैब द्वारा प्रमाणित है कि ओरिजिनल है। और हमारे SHIVAAGO डॉट कॉम पे आपको ये अभिमंत्रित भी मिलेगा। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं, जो आपके लिए अच्छी खबर है, कि अब आप SHIVAAGO डॉट कॉम से आप कुछ पैसे कमा सकते हैं। कैसे कमा सकते हैं? जब आप SHIVAAGO डॉट कॉम हमारा साइट जब आप खोलेंगे तो आपको समझ में आएगा कि पैसे किस तरह से कमाए जा सकते हैं। अब रही बात इस रुद्राक्ष की, तीन मुखी रुद्राक्ष की माला की, तो इसके क्या benefits हैं, इसको धारण कैसे किया जाता है, ये हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। देखिए, तीन मुखी रुद्राक्ष की माला को या तीन मुखी रुद्राक्ष को अग्निदेव का स्वरूप माना गया है। जिस प्रकार अग्नि स्वर्ण को भी शुद्ध कर देती है, उसी प्रकार अग्नि का स्वरूप होने के कारण यह रुद्राक्ष शरीर को शुद्ध करने में सहायक होता है। तीन मुखी रुद्राक्ष में ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों शक्तियों का वास है। इसे धारण करने वाला जातक त्रिदेवों से आशीर्वाद पाता है। तीन मुखी रुद्राक्ष में अग्नि तत्व की प्रधानता है, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो अग्नि तत्व जो कि पंच तत्वों में भी प्रधान तत्व माना गया है, तो अग्नि तत्व की प्रमुखता के कारण तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करने से जातकों के विचारों में शुद्धता व स्थिरता आ जाती है। और इस रुद्राक्ष को मंगल ग्रह से संबंधित माना गया है। इसके लाभ भी हैं, अनेकों लाभ हैं जो कि मैं आपको बताने जा रहा हूं। जैसे जिस व्यक्ति का मन किसी काम में ना लगता हो या जीवन जीने का आनंद समाप्त हो चुका हो, शरीर किसी न किसी प्रकार के बुखार से पीड़ित रहता हो, भोजन खाने पर पेट में अग्नि मंद होने के कारण से, भोजन के ना पचने से रोग उत्पन्न होते हैं, तो वहां पे यह रुद्राक्ष जो है, तीन मुखी रुद्राक्ष जो है, वो अत्यधिक लाभदायक साबित होता है। अग्नि को तीव्र करके पाचक क्षमता बढ़ाती है और इसको पहनने से आपके चेहरे पे तेज और सौर और बल तीनों प्राप्त होगा। सभी प्रकार की आपदाओं से आपको मुक्ति मिलेगी। नौकरी करने वाले और पेट से संबंधित कष्ट पाने वाले लोगों के लिए ये जो रुद्राक्ष की माला है अत्यंत लाभदायक है। ग्रंथों के अनुसार तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करने से नारी हत्या के पाप से मुक्ति मिलने की संभावना हो जाती है और यह संभव होता है।
इसके धारण के अपने मंत्र हैं जो मैं आपको वीडियो करने बताऊंगा, पर सबसे पहले मैं आपको इसके benefits बता दूं। चेहरे पर तेज और बल प्राप्त करने के लिए तीन मुखी रुद्राक्ष जरूर धारण करें। जिनका सेल्फ कॉन्फिडेंस कम होता है तो आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए इस रुद्राक्ष को पहनना चाहिए, इस रुद्राक्ष की माला को पहनना चाहिए। इससे जातक का आत्मविश्वास ही नहीं बल्कि यह उसे ऊर्जावान भी बनाए रखता है। ये जो तीन मुखी रुद्राक्ष की माला है ये वो लोग भी पहन सकते हैं जिनका मंगल और सूर्य से संबंधित दोष है, तो मंगल और सूर्य से संबंधित जो दोष है वो भी दूर होंगे। जिन लोगों का जन्म लग्न और राशि, जन्म लग्न और राशि मेष, वृश्चिक या धनु हो, उनके लिए भी रुद्राक्ष की माला धारण करना अति शुभ होता है। जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए, मान सम्मान प्राप्त करने के लिए तीन मुखी रुद्राक्ष की माला को आप धारण कर सकते हैं। और ये खूबसूरत भी लगता है जब आप पहनेंगे। मैं तो खैर इसे अभी नहीं पहनूंगा क्योंकि ये पहना हुआ माना जाएगा। ये लंबा लंबा दाना है तो देखने में जो है ना ये खूबसूरत लगता है। ये इस रुद्राक्ष की माला को आप सोमवार के दिन पहन सकते हैं, गुरुवार के दिन भी आप इसको धारण कर सकते हैं। जनरली रुद्राक्ष या रुद्राक्ष की माला को सोमवार को धारण करते हैं, पर गुरुवार एक ऑप्शनल है ये तीन मुखी रुद्राक्ष जो आप कर सकते हैं। रुद्राक्ष से पूर्ण फल प्राप्त करने के लिए इसे अभिमंत्रित कर लेना चाहिए। अभिमंत्रित किया हुआ आपको SHIVAAGO डॉट कॉम से मिल जाएगा, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। अब इसे अभिमंत्रित कैसे करेंगे तो विधि बताएंगे, नियम भी बताएंगे, जो सावधानियां हैं वो भी हम आपको बताएंगे वीडियो के एंड में। तो चलिए धारण करने की विधि बता देते हैं। देखिए, मन चाहे फल की प्राप्ति के लिए, मन चाहे फल की प्राप्ति के लिए इस तीन मुखी रुद्राक्ष की माला को वैसे तो यदि आप सावन में पहनते हैं, सावन मास में, तब तो बहुत बढ़िया है। किसी भी सोमवार को आप शिव मंदिर से अभिमंत्रित कर सकते हैं, नहीं तो ऐसा सावन का इंतजार तो आप नहीं कर सकते हैं। तो आप सोमवार के दिन ऑप्शनल गुरुवार, सोमवार के दिन रुद्राक्ष की माला को पहले आप शुद्ध जल से स्नान कराइए, फिर पंचामृत, दूध, दही, शहद, घी, गंगाजल के मिश्रण से स्नान कराइए और अंत में गंगाजल से स्नान कराएं।
कुमकुम से तिलक कीजिए। इसे पूजा स्थल पर लाल कपड़ा बिछाकर अपने सामने रखें। घी का दीपक और धूप आदि जलाएं। हाथ में थोड़ा सा जल ले लीजिए, संकल्प लीजिए कि हे परमपिता परमेश्वर, मैं मतलब अपना नाम, मैं भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए और मनोवांछित फल प्राप्त करने के लिए इस रुद्राक्ष की माला को अभिमंत्रित कर रहा हूं। मेरे कार्य में मुझे पूर्णता प्रदान करें। और कहते हुए जल को आप जमीन पे छोड़ दीजिए। उसके बाद इस माला पे आपको जप करना है। यदि आपने ग्यारह माला जप कर लिया तो अति उत्तम है। मंत्र है आपका ओम क्लीम नमः, ओम क्लीम नमः या फिर ओम नमः शिवाय। इस मंत्र के पश्चात जब आप जाप कर लें तो शिव का ध्यान करते हुए दीपक की लौ के ऊपर से रुद्राक्ष की माला को इक्कीस बार घुमाएं और मन ही मन ओम नमः शिवाय मंत्र का आप जाप करते जाएं। ये सिंपल मेथड है जिससे आप भी कर सकते हैं। आपको पंडितों वगैरह को बुलाने की जरूरत नहीं है, खामखा अननेसेसरी एक्सपेंसेस हो जाएंगे। देखिए, जो रुद्राक्ष है ये पूर्ण प्रभाव व्यक्ति को दिखाता है, शुद्ध और सात्विक करके ऐश्वर्य की वृद्धि कराता है। इसलिए हर जन को अग्निदेव के स्वरूप तीन मुखी रुद्राक्ष की माला को धारण करना चाहिए और अपना कल्याण करना चाहिए। कुछ नियम हैं जो आपको पालन करने हैं, जो इतने मुश्किल नहीं है, जैसे कि आपको फ्यूनरल वगैरह पे पहन के नहीं जाना है, शमशान घाट में नहीं जाना है, जहाँ पे सूतक लगा हुआ हो, मतलब जिस घर में किसी बच्चे का जन्म हुआ हो या हॉस्पिटल में जहाँ पे बच्चे का जन्म हुआ हो, आप वहाँ पर ना जाएं। यदि आप नॉनवेज खाते हैं तो ये मेरी राय है कि अगर आपको पता है कि आप नॉनवेज खाने वाले हैं उस दिन, तो आप उतार दीजिए। रात को आप सोने से पहले उतार दें। तो ये इन छोटी-छोटी बातों को आपको ध्यान रखना है। और कभी गलती हो गई तो रुद्राक्ष की माला को आप वापस शुद्धिकरण करके आप फिर पुनः पहनेंगे। शुद्धिकरण में आपको गंगाजल वगैरह से इसको स्नान करवाना पड़ेगा। आप पुनः सेम विधि, अ, करेंगे जो मैंने आपको ऊपर बताया, मंत्रों द्वारा शिवलिंग से स्पर्श करवाना, उसके बाद फिर पहनना, इन सब सारी चीज़ों को आपको फॉलो करना पड़ेगा।
तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।